savarkar Subhash से कहते हैं ये बात, और ये डॉक्यूमेंटेड प्रूफ है, कोई हम अपनी मर्जी से नहीं कह रहे। savarkar ने सुभाष को आईएनए, इंडियन नेशनल आर्मी जो उन्होंने बनाई थी, उसमें वो ये कहते हैं कि तुम अपनी इस सेना में ज्यादा से ज्यादा हिंदुओं को भरो। और उनका सेंटेंस क्या है, विजन देखिए। यहां तो कपड़े पहनने से विजन तय हो रहा है। उन्होंने कहा कि भारत विभाजन के बाद भारत की अपनी सेना नहीं है, इस सेना में जब विभाजन होगा, कैसे होगा नहीं जानता, तब हिंदुओं की जरूरत पड़ेगी सेना में, तो आपके लोग यही काम आएंगे। उनका विजन देखिए। लेकिन इंडियन नेशनल आर्मी के अंदर, आईएनए के अंदर, पेशावर, कश्मीर जो पाकिस्तान के पास अब चला गया, उधर के भी बहुत लोग थे। इसलिए आप एक नाम सुनते हैं बहुत ज्यादा कि लाल किले में तीन लोगों की फांसी की बात थी ना, जिसमें एक कोई सिख थे और एक शहनवाज थे, सहगल थे, शहनवाज थे, और एक और सरदार साहब का नाम भूल रहा हूं मैं। इन तीनों का नाम आता है। जब भारत की 47, 48 में कश्मीर के अंदर जब इन्वेजन हुआ, याद है ना ये तो, जो 48 में इन्वेजन हुआ, बहुत लोग नहीं जानते। उस इन्वेजन में पाकिस्तान के पास कोई सेना वेना तो थी नहीं उनके पास, तो जो पाकिस्तान वाले इलाके से उस वक्त जब भारत आजाद नहीं था तो लोग यहां पे आईएनए में भर्ती हुए। तो एक साहब थे शहनवाज, हाँ तीसरे का नाम था ढिल्लो। तो शहनवाज साहब जो आईएनए में थे, यहां कहा गया फूल वाले चचा से कि आजादी के बाद ये जो फौजी हैं इनको आप फौज में ले लीजिए, लेकिन विरोध हुआ वहां से, क्योंकि मैडम ने मना कर दिया था, वो किसी की सुनते नहीं थे मैडम के अलावा, तो उनको भारत की सेना में नहीं लिया गया, आज तक नहीं है। वो सैनिक जिन्होंने ब्रिटिश साम्राज्य के दौर में एक जबरदस्त ट्रेनिंग की, लड़ाई लड़ी, उनको भारत की सेना में आज भी नहीं लिया जाता। यह कहा गया कि भाई ये कम से कम इतने एक्सपर्ट हैं कि इनको लीजिए, लेकिन उधर वालों ने क्या किया, जो शहनवाज जो तीन लोग थे जिन पे मुकदमा चला, बहुत बड़े कमांडर थे, वो उधर चले गए बटने के पास, उनका घर उधर था। तो जिस वक्त कश्मीर में इन्वेजन हुआ है जिसमें घुसपैठी आए हैं, उस सेना की टुकड़ी में शहनवाज साहब भी थे।
तो savarkar का विजन था कि सेना में आप भर्ती करेंगे तो उस समय काम आएँगे। उस savarkar को इस देश ने नहीं सर पे बिठाया। वो savarkar को सिर्फ हमने ये बता दिया, वो वहाँ जेल में थे, उनके साथ ये हुआ, ये हुआ, ये हुआ, बस यही चैप्टर है। savarkar सिर्फ इतना ही नहीं था। और हम और आपने कभी savarkar को राजनीति से अलग करके छोड़ दिया। लेकिन फिर दूसरा भाव उस युवा पीढ़ी के सामने रखना चाहता हूँ, इसकी चिंता मत करना कि मैं जो करूँगी या जो मैं करूँगा इसका मुझे क्या मिलेगा। सभ्यताओं के युद्ध में सब कुछ मरने के बाद मिलता है। जिंदा रहते हुए मिलने का मतलब है कि आपने अपनी कीमत ले ली। मरने के बाद आप कीमत नहीं लेते, तब देश इतनी बड़ी कीमत देता है कि आपकी नस्लें आने वाली, आप मर भी जाएँ एक साधारण से व्यक्ति के रूप में, तब भी हजारों साल जिंदा रहते हैं। savarkar, मैं वो किस्सा महाराष्ट्र में हूँ इसलिए सुना रहा हूँ आपको। एक सरकार थी, उस सरकार में यह तय हुआ, और यहाँ उस जमाने असली वाले ठाकरे थे, और वो यहाँ दिल्ली में थे, और आपके महाराष्ट्र के एक बहुत ही बेहतरीन इंसान वो लोकसभा के स्पीकर थे। याद नाम आया? याद आया ना? उस महान आत्मा को मैं जानता नहीं, मेरा कोई उन विचारों से नहीं, क्या कमाल का काम करके गए। इतना सा भी अगर किसी ने काम किया है तो याद रखना है, ये उन लोगों का एहसान है हमारे ऊपर। हम इतने एहसान फरामोश ना हो कि उनका नाम भी न लें। और जब ऐसे लोगों का नाम नहीं लोगे तो कोई युवा पीढ़ी प्रेरित नहीं होगी कि ये समाज तो यार नाम ही नहीं लेता है तो हम क्यों करें यार खामखा ये अच्छा काम, हम अपना घर भरें। लोकसभा के अंदर तैल चित्र लगे हुए हैं। एक परिवार है, उनके यहाँ सब विजनरी पैदा होते हैं, सबके चित्र, इनके भी, इनके भी, इनके भी, इनके भी। बात आई कि चित्र लगना चाहिए, तो बेचारे मनोहर जोशी जी ने कहा, प्रधानमंत्री उसका अध्यक्ष होता है और वो तय करता है और विपक्ष बैठ के तय करता है कि किसका तैलचित्र लगाया जाए। दुनिया का सबसे जाहिल आदमी जो अट्ठारह में मक्का में पैदा हुआ, न किसी केजी में गया, न मदरसे में गया, न स्कूल गया, न इंग्लिश स्कूल में गया, न मदरसे में गया, लेकिन वो देश का पहला शिक्षा मंत्री दस साल तक बना, उसकी भी लगी हुई है। तो यह हुआ कि सावरकर का तैल चित्र लगना चाहिए। गठबंधन की सरकार थी, सरकार चलाना ज़्यादा इंपॉर्टेंट थी। प्रस्ताव रखा तो कुछ लोगों ने कहा कि नहीं, ये कैसे लग सकता है? मैं भला हो उस मनोहर जोशी साहब का, उनकी आत्मा को शांति दे, ऐसे लोग दोबारा पैदा हों। उन्होंने ये बात, वो ये जानते थे कि मौका यही है। अंग्रेज़ी की कहावत है, strike while iron is hot, लोहा गर्म हो उसी वक्त चोट करनी चाहिए। मनोहर जोशी उठे और स्पीकर पद से बाहर निकल के आए और एक फोन उन्होंने मुंबई कर दिया कि कुछ लोग विरोध कर रहे हैं, सावरकर का तैलचित्र नहीं लग पाएगा। तो प्रधानमंत्री अपने ही थे, उन्होंने जो भी वकालत की होगी, पता नहीं मजबूती से की या नहीं की या डर गए। मनोहर जोशी से एक ही बात की, मैं शाम की फ्लाइट से दिल्ली आ रहा हूँ। सब जानते थे कि वो यहाँ वाला टाइगर अगर दिल्ली में उतर गया तो बड़ा बवाल होगा। उसका इतना कहना था, मनोहर जोशी साहब ने बताया कान में कि वो शाम की फ्लाइट से आ रहे हैं। दोबारा मीटिंग बुलाई, कहा लगेगा उनका भैया। तो सत्ताएँ हमेशा ऐसे चलती हैं, उनका तैलचित्र लगा हुआ था लोकसभा में। आप इस पे खुश मत होइए, वो तैलचित्र लगा तो यहाँ तक तो हो गया कि जिसको लोग, जो लोग कह रहे हैं I am not a Savarkar, I am a Gandhi, हाँ हम मानते हैं कि तुम्हारे खानदान में सावरकर कोई बन ही नहीं सकता। तुम्हारे बाप दादा और आगे की नस्लों में भी अगर कोई पैदा हो गया तो सावरकर नाम भी नहीं रख सकते, तुम्हारी औकात दो कौड़ी की है। इतना सब कुछ हो जाने के बाद सावरकर का तैल चित्र लग गया, और जब तैल चित्र लग गया तो उस वक्त की काल परिस्थिति में तैल चित्र ही लगना था। अभी क्या हुआ है पता है? नहीं पता। इसलिए अगर भावना है तो काम कैसे करना है यह भी कभी सीखना चाहिए। भारत की संसद नई बनी, बनी है, सबने देखी।
बन गई, थोड़ी अधूरी रह गई। एक दिन अनाउंसमेंट हुआ कि दो दिन बाद भारत की संसद का इनॉग्रेशन होना है। आधे बोले, यार, अभी तो पूरी नहीं हुई है। आधों की समझ में नहीं आया और दो दिन तक नहीं समझ में आया। और उसने कहा कि भारत की संसद का इनॉग्रेशन 28 मई को होगा। दो दिन बाद पता चला savarkar का जन्मदिन है और भारत की संसद के इनॉग्रेशन पे जो पत्थर लगा हुआ है उसमें 28 मई लिखी हुई है, savarkar अनंत काल तक जीवित हो गए। और ऐसा ही नहीं है, इसलिए मैं कह रहा हूं योद्धा को चुनते वक्त अपने स्वार्थों को पीछे रखेंगे तो योद्धा जो नहीं ताकत होगी वो भी करके दिखाएगा, क्योंकि उसको पता है कि मेरे पीछे जो लोग खड़े हैं ये दो रुपए किलो चावल में नहीं बिकेंगे। जब सब कुछ हो गया, फिर एक दिन पता चला कुछ झोला लेके लोग नई पार्लियामेंट में आए हैं। कुछ लोग सिर्फ झोला लेके उनको लगा पता नहीं क्या मिला है इसमें। पुरानी संसद से सारे जीते हुए हारे हुए जो भी थे, इधर के और उधर के, झोला लेके नई संसद की तरफ जा रहे थे। उन्हें अंदाजा नहीं था कि इस झोले में क्या है। जब नई संसद में पहुंच गए और झोला खोला तो आधों के तो कबूतर उड़ गए कि ये क्या हुआ, अब ना हंसते बन रहा है ना रोते बन रहा है। तो जिसको चुना है ना वो इसका एक्सपर्ट है, बहुत एक्सपर्ट है। और वो देख लेता है कि कितनी देर तक रोए। अगर कम रोए तो शाम को और ऐसा करता है कि और रो थोड़ी देर। उसने क्या किया कि भारत के संविधान, जो ओरिजिनल संविधान है, उस ओरिजिनल संविधान की एक लंबी कहानी है, उसका समय नहीं है, आप दोबारा कभी बुलाएंगे तो बताऊंगा।